गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप पढ़ रहे हैं पावर पॉइंट स्टडी में Daily current affair. इसमें आप फ्रेंड्स वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और जो भी लोग रह गए हैं उनको सब्सक्राइब करने के लिए बोल दीजिए, ठीक है। बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें। हम इसमें पढ़ेंगे, आज है नौ फरवरी, कितनी? नौ फरवरी, और हम पढ़ेंगे आठ फरवरी की daily current affair. Daily current affair आज है नौ फरवरी और हम पढ़ेंगे आठ फरवरी की Daily current affair. इसमें पहला वाला सबसे फर्स्ट टॉपिक, भारत। भारत ने फरवरी 2022 में, कितना? भारत ने फरवरी 2022 में क्या किया इन्होंने? कोविड के विरुद्ध, कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध क्या किया? कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध DNA vaccine, DNA vaccine, DNA vaccine लगाने वाला, डीएनए वैक्सीन लगाने वाला, लगाने वाला दुनिया का पहला देश बन गया। किसका? दुनिया का पहला देश। क्या वो भारत फरवरी 2020 में, बीस से बीस में, सॉरी बाईस में, ये गलत हो गया, मतलब बाईस में, बाईस में कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध डीएनए वैक्सीन लगाने वाला भारत, भारत पहला, दुनिया में पहला देश बन गया। इसके द्वारा, इसके द्वारा भारत सरकार ने क्या किया था? भारत सरकार ने आपातकालीन की स्थिति में, आपातकालीन की स्थिति में इस साल शुरुआत में जाई डस, जाइडस कैडिला, जाइडस कैडिला कहूँ भारत ने, भारत सरकार ने इस साल आपातकालीन की स्थिति में जाइडस कैडिला के डीएनए वैक्सीन, के डीएनए वैक्सीन क्या किया? डीएनए वैक्सीन की आपातकालीन घोषणा कर दी। आपातकालीन, आपातकालीन उपयोग, अब इसमें हम समझाते हैं इस पॉइंट को। इसमें क्या है, सरकार ने बताया कि अगर ये को ये इतना फैल रहा है, अगर इसको हम कंट्रोल नहीं करेंगे तो इसमें नुकसान होगा। इसलिए भारत सरकार ने बोल दिया कि आप जाइडस कैंडला, जो कि एक डीएनए वैक्सीन, मतलब ये डीएनए पे जाके सीधा, मतलब डीएनए को छोड़कर पूरे बॉडी पे जो भी बैक्टीरिया उन सब पर असर करेगी इस वैक्सीन के द्वारा। डी इसलिए इसे डीएनए वैक्सीन कहते हैं, मतलब डीएनए को सुरक्षित रखेगी, आपके शरीर में जो पूरे जहाँ जहाँ डीएनए उसको सुरक्षित रखेगी और ये आपको में जो कोविड कोविड या और भी जो बैक्टीरिया हैं उन सबको मिटा देगी, ख़त्म कर देगी। इसलिए सरकार ने इसको क्या दे दी, मंजूरी दे दी कि आप इसका उपयोग कर सकते हैं आपातकालीन के उपयोग में। इस साल फरवरी में इसका उपयोग भी किया गया, जिससे कि कोविड के खतरों को कम किया जा सका। भारत में, भारत के औषधि भारत के औषधि महान महानियंत्रक महानियंत्रक नियंत्रक ने क्या किया, 12 से 17 साल के बच्चों को, 12 से 17 वर्ष के आयु के बच्चों को आयु के बच्चों को टीकाकरण की क्या दी, अनुमति। टीकाकरण की क्या दी, अनुमति दी। मतलब भारत सरकार ने कहा कि आप 12 से 17 साल के बच्चों को टीका लगा सकते हैं, आपको किसी प्रकार की आ, मतलब वो नहीं है, दिक्कत नहीं है, ठीक है। इस चीज़ को बता दिया गया। अब पढ़ेंगे नेक्स्ट पॉइंट। केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव द्वारा, केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव द्वारा क्या कहा गया कि 6 फरवरी को पूरे इनके केंद्रीय मंत्री अश्विनी ने कहा 6 फरवरी को, अब देखना इसके आगे वाला पॉइंट पढ़ेंगे। इन्होंने कहा कि 6 फरवरी को 4000 मोबाइल टावर मोबाइल टावर को लगाया जाएगा। कहाँ पे लगाया जाएगा? ये ओडिशा में लगाया। कहाँ पे? ओडिशा में, ओडिशा में लगाया जाएगा। कितने? 4000 मोबाइल टावरों को लगाया जाए। इस चीज़ को बताइए किस, इसके द्वारा, इसके द्वारा क्या क्या होगा? Internet connectivity, internet connectivity, connectivity, internet connectivity बढ़ेगी। मतलब इनके द्वारा बताइए कि 4000 मोबाइल टावरों को हम उड़ीसा में लाएंगे, जिसके द्वारा इंटरनेट में कनेक्टिविटी बढ़ेगी और कितना 6000 गाँवों में, 6000 गाँवों में, गाँव में मोबाइल नेटवर्क सुधरेगा, मोबाइल मोबाइल नेटवर्क से बाहर है, से बाहर है, इसलिए इसमें कितने, इसलिए तीन सौ, तीन हज़ार तीन सौ, तीन हज़ार नौ सौ तैंतीस मोबाइल टावरों को लगा, लगाने का निर्णय, लगाने का निर्णय। ठीक है, अब देखो इस पॉइंट को अपन लोग समझते हैं क्या हुआ। मतलब इन्होंने दिया कि मतलब हम 6 फरवरी को घोषणा की हम 4000 मोबाइल टावर लगाएंगे, कहाँ पे, उड़ीसा में। इसमें इंटरनेट कनेक्टिविटी बढ़ेगी, मतलब लोगों के बीच में इंटरनेट ज़्यादा चलेगा तो इंटरनेट कनेक्टिविटी बढ़ेगी और सरकार को भी इससे फ़ायदा होगा, मतलब टैक्स देगी सरकार को, उससे फ़ायदा होगा, लोगों को भी फ़ायदा होगा क्योंकि वो लोग इंटरनेट यूज़ कर देंगे और पढ़ाई वढ़ाई में मतलब किसी भी चीज़ में अपने क्षेत्र को आगे बढ़ा सकेंगे। ठीक है, मगर 8000, उन्होंने देखा सरकार ने कि 6000 गाँव में, मतलब उड़ीसा के 6000 गाँव में मोबाइल टावर नेटवर्क से बाहर है, इसलिए उन्होंने कहा था कि पहले इसको पूरा किया जाएगा। इनके गाँव में कितने 3933 लगा, टावर लगाने का निर्णय लिया। इसके लिए केंद्र सरकार द्वारा 2022 से 23, क्या हुआ, 2022 से 23 के वित्तीय वर्ष में, वित्तीय वर्ष के लिए, वर्ष के लिए उड़ीसा में, उड़ीसा के लिए कितना 9734 करोड़ रुपए, मतलब पर टा, पर एक टावर पर तीन हज़ार तीन करोड़ रुपए समथिंग खर्च होगा। ठीक है, 3 करोड़ रुपए से ज़्यादा खर्च होगा सिर्फ एक टावर पर लेने आने। ठीक है, तो 2022 और 23 के वित्तीय बजट के लिए उड़ीसा के लिए इसने 9734 करोड़ रुपए का क्या रखा, प्रस्ताव रखा कि हम इतना पैसा देंगे उड़ीसा को और आप इसको ये टावर लगा के हमें इतने समय में देंगे, एक साल के अंदर हमें इसमें पूरे टावर लगा के देंगे अपने उड़ीसा के गांव में, जिन जिन गांव में इस तरह की सुविधाएं नहीं है। इस चीज़ को उड़ीसा को बोल दिया गया, उड़ीसा सरकार को। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें।
अपन पढ़ेंगे नेक्स्ट पॉइंट, क्या पढ़ेंगे? बंगाल रेलवे द्वारा क्या किया? बंगाल रेलवे द्वारा मतलब बांग्लादेश, बांग्लादेश रेलवे ने, रेलवे, बांग्लादेश रेलवे भारत से 420 ब्रॉड, ब्रॉड गेज वैगन, ठीक है। इसमें क्या है, बांग्लादेश भारत, बांग्लादेश रेलवे ने भारत से 420 ब्रॉड गेज, ठीक है। ब्रॉड गेज क्या होते हैं? ब्रॉड गेज वैगन आर, मतलब ब्रॉड गेज वो होते हैं जो गाड़ी ट्रेन है ना, जो पटरी पे चल सके, मतलब पटरी के जो बीच में जो होता है ना 1 मीटर गेज और मतलब 2-3 तरीके के गेज होते हैं, उसमें ब्रॉड गेज के लिया है, मतलब 1 मीटर से कम ब्रॉड गेज में होता है, ठीक है। वैगन लिया, वैगन मतलब वो कि जिसमें पेट्रोल वगैरह भरा होता है, इस चीज़ को लिया, इस अनुबंध को। और इन्होंने कहा कि हम इस अनुबंध में, इन्होंने कहा हस्ताक्षर किए इस अनुबंध पर, और बांग्लादेश ने कहा कि हमें 27 अनुबंध पर हस्ताक्षर किए, इसको पूरा कर लें, हस्ताक्षर किए, ठीक है, इस अनुबंध पर हस्ताक्षर किए। और बांग्लादेश ने कहा भारत से कि हमें 27 महीने में कितना टाइम पीरियड, कितना टाइम दिया, 27 मंथ का, 27 मंथ का टाइम पीरियड दिया। और इसमें कितना, 231 करोड़ टीके, टीके की लागत से, टीके की लागत से, लागत वाले, लागत वाले समझौते से समझौता लागू होगा। इन्होंने कहा 231 करोड़ रुपए हम आपको देंगे और टीके की लागत, मतलब टीके मतलब जो भी इनका होता होगा, टीके की लागत वाले समझौते लागू होगा। इसके मतलब कोई समझौता होगा टीका, ठीक है, टीके, उस समझौते के तहत इस चीज़ को लागू किया जाएगा।
शिक्षा मंत्रालय ने, शिक्षा मंत्रालय ने, शिक्षा मंत्रालय ने सात फरवरी को क्या किया इन्होंने, शिक्षा मंत्रालय ने सात फरवरी दो हज़ार बाईस को इनके द्वारा भारत, भारत हाँ, इनके द्वारा professor sorry professor Shanti Shri, professor Shanti Shri Dhulpudiya, Dhulpudi sorry Dhulpudi Pandit, Pandit को, ठीक है, शिक्षा मंत्रालय ने सात फरवरी 2022 को प्रोफेसर शांति श्री धुलपुड़िया पंडित को क्या किया, इनको पंडित पंडित जवाहरलाल, कौन सा नहीं, पंडित जवाहरलाल, पंडित जवाहर लाल नेहरू विश्वविद्यालय दिल्ली, क्या किया शिक्षा मंत्री ने प्रोफेसर शांति श्री धुलपुड़िया को, पंडित को पंडित जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय दिल्ली के लिए क्या कर दिया, प्रोफेसर क्या कर दिया, नियुक्त कर दिया कि आप इसकी प्रोफेसर रहेंगी। और इसमें खासियत और है, यह यह पहली कौन सी, यह फर्स्ट महिला कुलपति है, महिला कुलपति नियुक्त की गई, नियुक्त किया। मतलब कि एक तरीके से बताया जाए तो इनको पहली बार किसी विश्वविद्यालय में किसी महिला को क्या बनाया गया, उसका कुलपति, या मतलब उसका प्रिंसिपल टाइप में नहीं होता, प्रिंसिपल ही होता, मतलब उसका बड़ा प्रोफेसर मतलब होता है ना, वो उसको बनाया गया, कुलपति बनाया गया। और यह इनकी आयु कितनी है, फिफ्टी नाइन वर्ष। तो यह पाँच साल के लिए, पाँच साल के लिए, पाँच साल के लिए, पाँच साल के लिए इनको उसमें रखा जाएगा कि हम आपको पाँच साल के लिए अपना इसमें बनाया जाएंगे, क्योंकि क्योंकि इनकी पैंसठ वर्ष अगर पूरी हो जाती तो इनको इसी में कार्यकाल समाप्त कर देते, मगर सरकार तो को कुछ नहीं कह सकते, ये आगे भी एक साल का शायद कार्यकाल बढ़ा सकती है इनका।
भारत ने पहली बार क्या हुआ, भारत में क्या है, भारत की पहली स्वदेशी स्वदेशी जैव नमूना, क्या हुआ, भारत ने पहली स्वदेशी जैव नमूना संग्रहित किट क्या किया, भारत ने पहली स्वदेशी जैविक नमूना संग्रह किट को क्या किया, विकसित किया। किसने, भारत ने पहली स्वदेशी जैव नमूना किट को विकसित किया, ठीक है। इस विकसित में, इसमें कौन सी, इसका नाम क्या रखे, इसे कहाँ विकसित किया गया है, इसे अजूका, अजूका लैब में क्या किया गया है, विकसित किया गया। अजूका लैब में क्या किया गया है, विकसित किया गया है। यह कंपनी का, और ठीक है इसमें आगे पॉइंट है कंपनी का यह दावा है, कंपनी यह दावा कर रही है कि M W A R sorry R A P R Bharat का, भारत की पहली बायो, पहली बायो सैंपल किट हो गई, सैंपल किट है। मतलब कि इनके द्वारा बताया गया, कंपनी का यह दावा है कि M W R A P A Bharat की पहली बायो किट सैंपल है। इसके कंपनी के द्वारा इस चीज़ का क्या किया गया है, दावा किया गया है। इसका एकमात्र, ठीक है, भारत का निर्माता, भारत, भारत में निर्मित होने वाला एकमात्र मॉलिक्यूलर, क्या है, मॉलिक्यूलर परिवहन माध्यम है। इस, इसमें बताया कि भारत में निर्मित होने वाला एकमात्र मॉलिक्यूलर परिवहन माध्यम है, मतलब मॉलिक्यूलर जो है एक परिवहन का माध्यम है इस स्वदेशी किट के बनने के बाद।
नीति आयोग द्वारा, किसके द्वारा? नीति आयोग द्वारा, नीति आयोग द्वारा क्या किया गया है? नीति आयोग द्वारा फोन पे AWS EV के सहयोग से के सहयोग से सात से अट्ठाईस फरवरी सात से अट्ठाईस फरवरी तक चलने वाले तक चलने वाले वर्चुअल समिति virtual summit virtual summit fintech fintech open open का आयोजन किया। फिन ओपन टेक ओपन का आयोजन किया। नीति आयोग द्वारा फोन पे एव्स AWS EV के सहयोग से सात से चौदह सात से अट्ठाईस फरवरी तक चलने वाले तीन हफ्ते के वर्चुअल समिट फिनटेक ओपन का क्या किया? आयोजित किया। इसने इसमें इसमें केंद्र द्वारा इसमें केंद्र रेल सं, के, केंद्र रेल संचार संचार इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री अश्विनी वैष्णव के शिखर सम्मेलन का उद्घाटन कर मंत्री अश्विनी क्या करेंगे? अश्विनी इस शिखर सम्मेलन का आयोजित करेंगे, उद्घाटन करें, शिखर सम्मेलन का उद्घाटन करेंगे करेंगे क्या करेंगे? इसका उद्घाटन करेंगे। इस चीज को बताएगा कि हम इसको उद्घाटन उद्घाटन करेंगे। और ये कब तक चलेगा? अट्ठाईस फरवरी तक चलेगा। इस चीज़ को बताया गया। इसको उद्घाटन कौन करेंगे? इसका उद्घाटन करेंगे अश्वनी, जो कि क्या है? प्रौद्योगिकी अब आखिरी पॉइंट रह गया, अभिनेता अक्षय कुमार द्वारा क्या किया? अभिनेता अक्षय कुमार को उत्तराखंड के सीएम द्वारा, किसके द्वारा? उत्तराखंड के सीएम द्वारा अक्षय कुमार को, अक्षय कुमार को उत्तराखंड का, कहाँ का? अक्षय कुमार को ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। कहाँ का? उत्तराखंड का ब्रांड एम्बेसडर, कहाँ का? उत्तराखंड का। कौन बनाया गया? ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। किसको? उत्तराखंड में इसको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। किनको बनाया गया? अक्षय कुमार को ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। इनके द्वारा वहाँ पे उत्तराखंड के सीएम द्वारा, उत्तराखंड के सीएम द्वारा अक्षय कुमार को एक टोपी, मतलब कि वहाँ पे जो परंपरा परंपरागत जो टोपी चलती है वो उसको उनको दी गई, एक शॉल और चार धाम के, क्या है, चार तीर्थ स्थलों का की पेंटिंग दी गई, दी गई। किसको दी गई? अक्षय कुमार को। इसको इनको पेंटिंग दी गई। अब ये चार स्थल में से कौन कौन से? बद्रीनाथ, केदारनाथ, कौन सा? बद्रीनाथ, केदारनाथ और गंगोत्री, यमुनोत्री। इन चार स्थलों की क्या की गई? एक पेंटिंग, हाथ से बनी हुई एक पेंटिंग का उद्घाटन, मतलब एक तरीके से उद्घाटन क्या, एक तरीके से उनको दी गई। किनको दी गई? अक्षय कुमार को इनकी पेंट, इस पेंटिंग को दी गई। किनके द्वारा दी गई? इनको दी गई उत्तराखंड के सीएम द्वारा इस चीज़ को पेंटिंग दी गई। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, आप चाहे बना के देख लीजिए। Daily current affair रोज रोज लिख कर फिर बनानी पड़ती है फ्रेंड्स वीडियो को, इसलिए लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। जो भी आपके दोस्त रहेंगे उन लोगों को भी ऐड करा दीजिए।